दोस्तों, दिल्ली के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए एक नोटिफिकेशन आया है, जिसकी चर्चा हम लोग इस वीडियो के माध्यम से करेंगे और सभी पोस्टों के साथ-साथ उसके लिए जो ज़रूरतें हैं उनकी भी चर्चा हम लोग करेंगे। इसलिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लें, क्योंकि हो सकता है कि इस एडवर्टीजमेंट के माध्यम से किसी को जॉब लग जाए और आपको दुआएं मिलें। सीधे हम लोग शुरू करते हैं कि ये कौन सा नोटिफिकेशन है और कौन-कौन सी पोस्ट हैं। सबसे पहले आप देख लें, यहाँ पर मैं एक बात मैं बता दूं कि ये दिल्ली के सरकारी स्कूलों के लिए है, लेकिन पोस्ट जो है वो गेस्ट फैकल्टी का है, गेस्ट टीचर्स का है। तो TGT के लिए तीन पोस्ट हैं और मैथ्स में है। TGT मैथ्स की तीन पोस्ट हैं। यहाँ आप देख सकते हैं TGT मैथमेटिक्स और फिजिक्स के लिए एक पोस्ट है। TGT इंग्लिश के लिए यहाँ पर दो पोस्ट है। इसके बाद देखिए आप TGT सोशल साइंस के लिए दो पोस्ट है। TGT साइंस के लिए एक पोस्ट है। TGT बायो और केमिस्ट्री के लिए भी एक पोस्ट है। TGT उर्दू के लिए एक पोस्ट है और ये एक एडवर्टीजमेंट में है। और दूसरे एडवर्टीजमेंट में आप ये देखिए कि यहाँ पर ये इन्होंने दिखाया है कि ये PGT की पोस्ट है। PGT मैथमेटिक्स की एक पोस्ट है। PGT कॉमर्स के लिए एक पोस्ट है। PGT इंग्लिश की भी एक पोस्ट है। और इसके बाद TGT की उर्दू के लिए एक पोस्ट है। TGT ज्योग्राफी के लिए एक पोस्ट है और TGT हिस्ट्री के लिए एक पोस्ट है। इसके अलावा TGT साइंस विथ बायोलॉजी के लिए एक पोस्ट है और TGT IT या कंप्यूटर इसके लिए एक पोस्ट है। इसके अलावा TGT पॉलिटिकल साइंस की एक पोस्ट है। तो ये बात हो गई पोस्टों की। अब बात कर लेते हैं कि अलग-अलग पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन इन्होंने रखा है उसकी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले मैथमेटिक्स के लिए आपका मास्टर्स डिग्री होना जरूरी है और इसके साथ-साथ आपका बीएड होना भी जरूरी है। कंप्यूटर एप्लीकेशन में अगर आपकी नॉलेज अच्छी है तो ये एक डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है। इसके बाद PGT कॉमर्स के लिए आपको कॉमर्स में 50% मार्क्स के साथ मास्टर होना चाहिए।
लेकिन ध्यान रखें कि अगर आपने अप्लाइड या बिजनेस इकोनॉमिक्स में एमकॉम किया है तो आप PGT कॉमर्स के पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। मास्टर्स की डिग्री के साथ साथ बीएड होना भी जरूरी है, लेकिन चूंकि ये PGT का पोस्ट है तो इसलिए यहां पर आपको सीटेट या एचटेट या एसटेट पास करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगला जो पोस्ट है PGT इंग्लिश के लिए, यहां भी आपको मास्टर्स डिग्री होना चाहिए 50% मार्क्स के साथ, बीएड होना जरूरी है, कंप्यूटर साइंस का नॉलेज और उर्दू का नॉलेज अगर आपका है तो ये कंपलसरी नहीं है, लेकिन डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जरूर है। गेस्ट टीचर TGT उर्दू की अगर हम बात करें, अभी तक हमने PGT पोस्टों की बात की थी, TGT की बात करें तो 4 ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स जो एनसीईआरटी करवाती है रीजनल कॉलेज ऑफ एजुकेशन से, वो होना चाहिए आपके पास 50% मार्क्स के साथ, या फिर आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए और उसमें कम से कम 50% मार्क्स होने चाहिए। साथ साथ आपका बीएड का डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए। अब इसके साथ साथ चूंकि ये TGT का पोस्ट है तो इसलिए जरूरी है कि आप सीटेट पेपर 2 जिसको हम लोग कहते हैं वो आप जरूर पास होने चाहिए और हिंदी और इंग्लिश मीडियम में पढ़ाने की आपके पास प्रोफिशिएंसी भी होनी चाहिए। इसके बाद TGT ज्योग्राफी का पोस्ट है, जिसके लिए आपको 4 इयर्स इंटीग्रेटेड कोर्स जो एनसीईआरटी करवाती है रीजनल कॉलेज ऑफ एजुकेशन के थ्रू, उसमें 50% मार्क्स होना चाहिए। और यदि ये क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है तो आपके पास नॉर्मल किसी भी यूनिवर्सिटी से बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ, और आपके पास एक बीएड की डिग्री भी जरूर होनी चाहिए। साथ ही आपने सीटेट पार्ट 2 जरूर पास किया हो। और एक पोस्ट जो है वो TGT हिस्ट्री के लिए है। इसकी खास बात ये होती है कि यदि स्पेसिफिकली ये लिखा हुआ होता है कि TGT हिस्ट्री की पोस्ट है, इसका मतलब आपको सिर्फ हिस्ट्री पढ़ाने के लिए दिया जाएगा। और यदि आपसे ये कहा जाता है कि ये सोशल साइंस के लिए है, तो इसका मतलब है कि सोशल साइंस के जो 4 सब्जेक्ट होते हैं उसमें से कोई भी आपको पढ़ाने के लिए दिया जा सकता है। यहाँ भी आपका बैचलर्स डिग्री होना जरूरी है और आपके पास बीएड की डिग्री भी जरूर होनी चाहिए। इसके साथ TGT साइंस विथ बायोलॉजी, यानी कि बायोलॉजी यहां पर मैं ज्यादा फोकस में है, बायो पढ़ाने के लिए आपको दिया जा सकता है। सेम आपके पास 4 इयर्स इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स हो या फिर आपके पास बैचलर्स की डिग्री हो और आप बीएड जरूर पास किए हुए हो और सीटेट की डिग्री आपके पास जरूर होनी चाहिए। TGT IT या कंप्यूटर के लिए जरूरी है कि आपके पास बीसीए होना चाहिए और 50% मार्क्स उसमें जरूर होना चाहिए, या फिर आपके पास बैचलर्स की डिग्री हो सकती है जिसको हम लोग बीटेक या बीई कहते हैं कंप्यूटर साइंस में, और वहां भी आपको कम से कम 50% मार्क्स हो। या फिर आपने अगर ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में किया है और साथ में आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया है कंप्यूटर एप्लीकेशन में और आपके 50% मार्क्स हैं, या फिर DOEACC से आपने ए लेवल किया हुआ है, तब भी आप TGT, IT या कंप्यूटर साइंस के लिए फॉर्म भर सकते हैं। अगला जो पोस्ट है वो TGT पॉलिटिकल साइंस के लिए है, जहां पर आपको बैचलर्स डिग्री होना चाहिए, बीएड की भी डिग्री होनी चाहिए और आपने सीटेट जरूर पास किया हुआ हो, ये आप ध्यान रखें। अब मैं ये बता देता हूं कि ये जो पोस्ट है ये, ये देखिए Jamia senior secondary school Jamia Milia Islamia Delhi 25 से निकली है। ये 21 जून 2023 का ये नोटिफिकेशन है और इसमें ये बात कही गई है कि application on prescribed form is invited from the eligible candidates for the engagement of guest PGT and TGT at Jamia senior secondary school, जो कि सरकारी स्कूल है। और 10 दिन का समय आपको मिलेगा फॉर्म भरने के लिए। आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के लिए तभी बुलाया जाएगा जब आपके पास रिक्विजिट क्वालिफिकेशंस होंगे और आप शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। जहां तक सैलरी का सवाल है तो उन्होंने कहा है कि एज पर पीरियड, जो पीरियड, जितने पीरियड आपको दिन में पढ़ाने को मिलेंगे स्कूल में, उसी के हिसाब से आपको सैलरी भी मिलेगी। तो मैं जल्दी से एक बार आपको इसका फॉर्म भी दिखा देता हूं ताकि आप अपनी तैयारी कर सकें फॉर्म किस तरह से भरना है। देखिए अपॉइंटमेंट है, यहाँ पर मैं आपको अपनी फोटो लगानी है, पोस्ट किसके लिए आपने अप्लाई किया है यहाँ लिखिए, name, father's name, date of birth, address लिखिए। यहाँ पर मैं टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी जरूर लिखिए क्योंकि इसी पर आपको नोटिफिकेशन आएगा। आप अपनी कैटेगरी लिखिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जरूर लिखिए और इसके साथ आपकी जो अचीवमेंट रही है एकेडमिक्स में और को करिकुलर एक्टिविटीज में वो यहाँ पर मैं लिख दीजिए। यदि आपने गेम्स या एनसीसी या स्काउट किया है, इन सारे एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हैं, तो वो भी आप जरूर यहाँ लिखिए। और उसके बाद professional experience as a teacher जो आपका रहा है उसमें जो भी आपकी एक्सपीरियंसेस रही हैं वो कौन सी पोस्ट थी आपकी, किस पीरियड तक आपने करवाया, पढ़ाया और कौन से सब्जेक्ट आपने पढ़ाए वो यहाँ लिख दीजिए। साइन करना बिल्कुल मत भूलिए और लिस्ट ऑफ इंक्लोजर, जो भी सर्टिफिकेट्स इनके साथ आप भेज रहे हैं वो आप जरूर यहाँ लिखिए कि ये सारे इंफॉर्मेशन मैं आपको भेज रहा हूं। ये इस वजह से जरूरी है क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कोई सर्टिफिकेट आपका निकल जाए लेकिन आपने क्लेम किया हुआ है तो आप उसको बाद में प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब जल्दी से दूसरी वैकेंसी देख लेते हैं। अब ये देखिए, ये दूसरी वैकेंसी जो है ये मैंने आपको बताया PGT इकोनॉमिक्स के लिए है, जिसके लिए आपका मास्टर्स डिग्री होना जरूरी है। और उसके बाद PGT इंग्लिश है जिसके लिए आपका मास्टर्स होना जरूरी है और साथ में बीएड होना भी जरूरी है। इसके बाद ये एक पोस्ट PGT होम साइंस की है जिसके लिए मास्टर्स डिग्री होना बहुत जरूरी है और साथ में बीएड भी होना जरूरी है। PGT फिजिक्स के लिए फिजिक्स में मास्टर्स डिग्री चाहिए और बीएड डिग्री भी होना चाहिए। PGT केमिस्ट्री के लिए केमिस्ट्री में आपको मास्टर्स डिग्री होना चाहिए और बीएड भी चाहिए। PGT accounts and business studies में और PGT कॉमर्स में जिसके लिए एक एक पोस्ट है, तो इसके लिए आपका मास्टर्स डिग्री होना बहुत जरूरी है। लेकिन यहां भी ध्यान रखने वाली बात है कि MCom in applied and business economics shall not be eligible. तो अगर आपने बिजनेस इकोनॉमिक्स या अप्लाइड इकोनॉमिक्स में आपने एमकॉम किया है तो इस पोस्ट के लिए कृपया अप्लाई ना करें। उसके बाद अगला पोस्ट PGT इस्लामिक स्टडीज के लिए है, जिसके लिए आपके पास मास्टर्स डिग्री होना चाहिए कंसर्न सब्जेक्ट में, और आपके पास बीएड की डिग्री भी होनी चाहिए। PGT इस्लामियत के लिए आपको मास्टर्स डिग्री होना चाहिए इस्लामिक स्टडीज में, और आपके पास बीएड की डिग्री भी होनी चाहिए। तो ये सारे पोस्ट जो है वो PGT के लिए थे। अब बात कर लेते हैं TGT मैथ्स के लिए, जिसके लिए आपको फोर ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए या फिर आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए, आपके पास बीएड की डिग्री भी होनी चाहिए और आपको सीटेट भी पास किया हुआ होना चाहिए। तो ये सारा चीज आप यहाँ अलग अलग पोस्टों के लिए प्रायर TGT के लिए फोर इयर्स इंटीग्रेटेड कोर्स मांगते हैं या फिर आपका बैचलर्स डिग्री होना मांगते हैं और सीटेट पास होना आपका जरूरी होता है। तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। और ये वाली जो वैकेंसी है ये मैं आपको दिखा दूं कि ये Jamia girls senior secondary school से है। ये दोनों स्कूल बिल्कुल अलग अलग हैं, ये ध्यान रखें आप। और दोनों में ही अगर आपको फॉर्म भरना है तो ये ऑफलाइन फॉर्म भरा जाना है, ये इस बात का ध्यान रखें। ये देखिए बाईस छह दो हजार तेईस का है। पहले वाला जो मैंने आपको पीडीएफ दिखाया था वो 21 का था, ये देखिए मैंने आपको दिखाया था 21 जून का था, और ये वाला जो है ये 22 जून का है। दोनों अलग अलग स्कूल हैं, लोकल एडवर्टीजमेंट है। और ये देखिए गेस्ट टीचर्स की पोस्ट है PGT और TGT के लिए। इस एडवर्टीजमेंट में PRT के लिए कोई पोस्ट नहीं है। इसका भी जल्दी से फॉर्म देख लें, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। यहाँ पर मैं आपको अपना फोटो लगाना है, बाकी ये सारे इंफॉर्मेशन मैं आपको दिखा देता हूं। इसका पीडीएफ भी आपको जरूर देखना होगा। हमारे Telegram Group में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर Telegram Group का लिंक मिल जाएगा, तो उसको क्लिक करके आप Telegram Group का मेंबर बन सकते हैं और वहां पर में ये फॉर्म आप देख सकते हैं, आराम से भर भर सकते हैं। और इसके साथ ही मैं आपको एक और चीज दिखा देना चाहता हूं कि ये जो एडवर्टीजमेंट है ये बिल्कुल ऑथेंटिक एडवर्टीजमेंट है, क्योंकि ये देखिए ये Jamia Milia Islamia का जो अपना ओरिजिनल वेबसाइट है, ये अगर आप खोलेंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर मैं ये जॉब्स की आपको एक कैटेगरी दिखेगी और इस जॉब्स में देखिए सबसे ऊपर ये देखिए छब्बीस छह दो हजार तेईस, यहां पर मैं लिस्ट ऑफ शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट, ये दूसरे के लिए है, लेकिन ये वाले दोनों जो हैं वो आपके लिए है। ये देखिए बाईस छह दो हजार तेईस, application is invited for eligible candidates for guest teacher PGT TGT at Jamia girls senior secondary school. और दूसरा इक्कीस छह दो हजार तेईस का देखिए, application is invited for guest PGT and TGT at Jamia senior secondary school. ये 21 जून 2023 का ये नोटिफिकेशन है। तो आप यहां से भी सीधे इसकी ऑथेंटिसिटी चेक कर सकते हैं। आप यदि अपना डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लिख देंगे कमेंट बॉक्स में तो हमारे लिए आसान हो जाएगा ये समझना कि आप किस एरिया में रहते हैं और उस इलाके में यदि कोई कोई अपॉइंटमेंट निकलता है, कोई वैकेंसी निकलती है तो हम आपको अकॉर्डिंगली जल्दी से सूचित कर पाएंगे। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन जरूर दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले जो नोटिफिकेशंस होंगे उनका आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। All the best.